पंडित दीनदयाल जी उपाध्याय जिनके विचारों पर हम चलते हैं, वो ये कहते थे कि लोकतंत्र लोगों के कर्तव्य की पूर्ति के लिए उपकरण है। साधन की प्रभावशीलता लोगों के जीवन में राष्ट्र की भावना, जिम्मेदारी की चेतना और अनुशासन पर निर्भर करती है। यदि ये संस्कार नागरिकों में अनुपस्थित है तो लोकतंत्र व्यक्ति, वर्ग और दल के हित के साधन के रूप में पतित हो जाता है। स्वराज की व्याख्या में तीन बातों का समावेश है। पहली, सरकार उनके हाथों में हो जो इस राष्ट्र का हिस्सा है। दूसरा, सरकार राष्ट्र के हित में काम करती हो। और तीसरा, सरकार की स्वयं की क्षमता हो कि वे राष्ट्र हित में निर्णय कर सके। इसका मतलब ये कि आत्मनिर्भरता के बिना स्वराज्य की कल्पना व्यर्थ है। और मैं ऐसा मानता हूं कि ये जो तीन परिभाषाएं एक आत्मनिर्भर देश की पंडित दीनदयाल जी ने की थी, उन परिभाषाओं को यथार्थ में लाकर उन्हीं पदचिन्हों पर चलकर आधुनिक भारत का निर्माण करने वाले नेता का नाम नरेंद्र मोदी जी है और हम सब लोग इसका अनुभव कर रहे हैं। और विशेष रूप से जब लोकतंत्र की बात आती है तो मोदी जी ये कहते हैं लोकतंत्र के बारे में, हम उस देश से आते हैं जो लोकतंत्र की जननी है। भारत के लिए लोकतंत्र केवल एक व्यवस्था नहीं बल्कि एक विचार है। भारत में लोकतंत्र केवल संवैधानिक व्यवस्था नहीं, एक स्पिरिट भी है। हमारे लिए लोकतंत्र केवल संविधान की धाराओं का संग्रह नहीं बल्कि जीवन धारा है। और मैं ऐसा मानता हूं कि ये जो विचार आदरणीय मोदी जी ने रखे हैं, उन विचारों पर आज हमारा देश आगे बढ़ रहा है।